आप सभी का आज एक खास टॉपिक है जिस पर हम बात करने वाले हैं लैंडमार्क इमिग्रिशन के चीफ जस्मीत भाटिया जी हमारे साथ मजूद हैं आज का जो टॉपिक है वो यह है कि हमारे स्टूडेंट्स केनेडा में डिपलोमा कोर्सिस के लिए क्यों जाते हैं डिपलोमा कोर्सिस का फाइदा क्या है और किस के लिए है और डिपलोमा कोर्सिस का नुकसान किस के लिए है कई स्टूडेंट्स को नुकसान है इसका यह अप कॉल करके अपने प्रफाइल से जुड़ी कोई भी इंफरमिशन ले सकते हैं जस्मी जी आपका स्वागत है है जस्मी जी डिप्लोमा में बड़ा ज्यादा टंडेंसी है स्टुडेंस की रुजहान है डिप्लोमा कोर्स में बहुत ज्यादा खास तौर पे कनेडा के लिए ऐसे कौन से रिजन्स हैं कि हमारे स्टुडेंस डिप्लोमा कोर्स में जाते हैं और इसके नफ़ा नुक्सान क्या है मैं चाहूंगा कि आप एक्स्पेंड करें आज स्टुडेंस डिप्लोमा के फैदे भी बहुत हैं और तुसी तरह देखा जाए तो यू के बेनेफिट मोर आउट अफ डिगरी ऑलसो मैं नुक्सान कोई नहीं कहने वाला डिप्लोमा का से डिप्लोमा इस वेरी पॉपलर फॉर कनेडियन इंसीचूट्स और जो कनेडियन इ दिग्रीज एक्सपेंसिव होती हैं और फॉर्डेबल बैचलर डिग्रीज ऑलसो उनके लगता है कि दो साल की फीज देनी असान है तीन या चार साल की फीज देनी क्या करते हैं मुश्किल हो सकती है अफॉर्डेबल है यह एक मोहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है सेकेंड जिए है कि स्टूडेंट्स को यह होता है कि दो साल का डिपलोमा करते है उसके भाद तीन साल का पोश्टमर वर्क पर्मिट लेते हैं और उस 2 पी इन साल के पोश्टमर केया ऑलसो डिपलोमा चूजख करने का दूसरी चीज नेरी करमा कंए हiti हम बाचलर लगरी कर सकते हां तो इसलिए students को लगता है कि whereas UK और Australia ने डिपलोमा पर वीजास देने बिल्कुल बंद किये हुए हैं बट Canada अभी डिपलोमा पर वीजास दे रहा है तो ये तीन factor हैं जितको देखते हुए मेरे को लगता है कि Canada में डिपलोमा is very very popular पर इसके अगर दूसरी चीज़ कहें कि डिपलोमा करके बच्चों को अच्छी जॉब मिल जाएगी तो मैं फिर कहना चाहूँगा कि डिपलोमा करके बच्चों को अच्छी जॉब बिलकुल मिल जाएगी और बिकॉज टेक्निकल डिपलोमा है जैसे हमने कहा कि welding and plumbing का डिपलोमा है इसके लावा heating ventilation का डिपलोमा है mechanical engineering का डिपलोमा है construction engineering का डिपलोमा है civil engineering का डिपलोमा है तो इन सारे डिपलोमा में अगर हम बात करें तो आपको अगर डिपलोमा आप करते हैं तो आपके bright chances हैं कि आपको जो अच्छी जॉब मिलने के chances हैं अच्छी मतलब अगर हम बात करेंगे येस डिग्री से अगर हम compare करेंगे तो when you will complete your degree you can get a higher rank like manager की job मिल सकते है but अगर हम supervisor की job लेना चाहते हैं तो बहुत सारे student supervisor की job भी diploma करके ले लेते हैं so I know few students इन्होंने computer programmer का diploma किया और आज they are taking 30 dollars in an hour so that's a good amount of money 30 dollar एक घंटे के is a very good amount of money so students it is not at all bad to take diplomas yes if you want your career graph to be more on the rise I think degree can be beneficial and there are lot of degree programs which are affordable also and lot of universities which are giving good amount of scholarships also so if you want to avail those scholarship you need to go into a degree program because अगर diploma की बात करें तो colleges right now don't have any space scholarship की तो दूर की बात है they don't have any space तो scholarship नहीं मिल पाएगी आपको seat ही मिल जाए वो ही बहुत बड़ी बात है so I will conclude by saying it is really good to take diplomas but जैसा visa turnaround है कि कुछ अच्छी profiles को degree programs में apply करना चाहिए और जिनको multiple refusal जादाती है degree diploma में तो वो degree program में अपना visa apply करके ले सकते हैं बिल्कुल ठीक है जस्मीजी काफी अच्छी information जस्मीजी ने हमारे साथ share की है 90413 90412 इस नंबर पर आप बात करके जादा information हासिल कर सकते हैं कोई भी clarity चाहिए आप देश के किसी भी हिस्से में हैं आपको अपनी file move करनी है आप landmark immigration के जरिये इन नंबरों पर संपरक करके या अपना profile भेज के अपनी file को आगे बढ़ा सकते हैं किसी तरह की information ले सकते हैं email कर सकते है information info at landmark immigration dot com जिसमें जस्मीजी आप से बात करेंगे thank you so much जस्मीजी thank you so much